हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि nira loan एप्लीकेशन से हम लोग किस तरीके से लोन ले सकते हैं। तो nira loan एप्लीकेशन के अंदर लोन लेने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, आपका सिबिल स्कोर क्या होना चाहिए, साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे कि nira loan एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपको रिपेमेंट करने का कितना टाइम दिया जाता है और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लगता है। यानी कि नीरा एप्लीकेशन से लेकर के टोटल हम लोग इसका एनालिसिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं nira loan एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए। सबसे पहले ये जानकारी ले लेते हैं क्या nira loan एप्लीकेशन एनबीएफसी से रजिस्टर्ड है या फिर नहीं है। तो इसका आंसर रहेगा जी बिल्कुल है, nira loan एप्लीकेशन एनबीएफसी से रजिस्टर्ड है। अब यहाँ पे बात करें कि nira loan एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो nira loan एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, इसके अलावा आपको जो है बैंक स्टेटमेंट इसमें अपलोड करना पड़ता है। तो बात करें nira loan एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए क्या-क्या प्रोसेस है। तो सबसे पहले जब आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे nira loan एप्लीकेशन को, तो nira loan एप्लीकेशन आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो nira loan एप्लीकेशन आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिलेगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो ओपन करेंगे तो इसको आप कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो लोन अमाउंट है वो सिलेक्ट करना है। तो चलिए मैं पचास हज़ार सेलेक्ट करता हूँ और टेंजर जो है बारह मंथ के लिए मैं सिलेक्ट करता हूँ। तो बेसिकली ये आपको लोन प्रोवाइड करता है मैक्सिमम एक लाख रुपये तक का, और जो आपको टेंजर मिलता है वो बारह मंथ तक का मैक्सिमम मिलता है। और इंटरेस्ट कितना लगता है, interest two percent per month, यानी कि बारह महीने में चौबीस परसेंट। और ई एम आई जो कितना मुझे पड़ा, यदि मैं पचास हज़ार का लोन लेता हूँ बारह महीने के लिए तो मेरा जो ई एम आई अमाउंट आएगा वो आएगा छियालीस सौ तिहत्तर रुपया पर मंथ। और यहाँ पे इसको तीन इजी स्टेप में हम लोग ले सकते हैं। पहला तो है कि ये बेसिक इन्फॉर्मेशन हम इसमें देंगे। बेसिक इन्फॉर्मेशन के अंदर हम अपना नाम, एड्रेस, पिन कोड देंगे। उसके बाद upload ID proof and bank statement, हम लोग यहाँ के आईडी प्रूफ अपलोड और बैंक स्टेटमेंट अपलोड करेंगे। तो आईडी प्रूफ में आप Aadhaar card, PAN card, voter card कुछ भी दे सकते हैं, डीएल कुछ भी दे सकते हैं। उसके बाद जो है get loan up to one lakh approved within twenty four hours, तो एक घंटे चौबीस एक दिन के अंदर आपको यहाँ पे लोन अप्रूव्ड हो जाएगा। इसका जैसे मैं प्रोसेस पे क्लिक करता हूँ और अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से एक अप्लाई नाउ पे क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे जो है इस तरीके से ओके आई अंडरस्टैंड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इसको अलाउ कर देना है। उसके बाद आपका जो मोबाइल नंबर देना है और ओटीपी भर करके उसके बाद फिर से अपना प्रोफाइल को बना लेना है और आपका लोन यहाँ से अप्रूव हो जाएगा। तो आज बेसिकली इस छोटे से वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि nira loan एप्लीकेशन से आप किस तरीके से लोन ले सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग इस तरीके का कोई अच्छी वीडियो की जानकारी को लेकर के।